हाय गाइस, कैसे हैं आप सब। ऑस्ट्रेलिया और अफगानिस्तान के बीच जो है अड़तालीसवां मुकाबला इस टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का खेला जाने वाला है। सुपर एट का एक और कमाल का मुकाबला खेला जाने वाला है। तो कौन सी टीम ये मुकाबला जीतेगी इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। फिफ्टी ओवर वर्ल्ड कप में अफगानिस्तान की टीम जब ऑस्ट्रेलिया के साथ भिड़ी थी तो ऑलमोस्ट मुकाबला जीत गई थी। मैक्सवेल की एक बहुत ही ज़्यादा कमाल की पारी हमें देखने को मिली थी। एक पैर पर उन्होंने मैच जिताया था और ऑस्ट्रेलिया को जिताया था, लेकिन अफगानिस्तान ने ऑलमोस्ट उस मैच में ऑस्ट्रेलिया को हरा दिया था। तो क्या उस मैच का बदला यहाँ पे अफगानिस्तान की टीम ले पाएगी या फिर ऑस्ट्रेलिया एक बार फिर से ये मुकाबला जीतेगी? ढूंढेंगे इसी सवाल का जवाब। साथ ही साथ ड्रीम इलेवन की टीम भी इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। ये जो मुकाबला है तेईस जून को सुबह में छः बजे से खेला जाने वाला, जो शाम का मैच है वो हमारे टेलीग्राम चैनल पर कवर किया जाएगा। तो हमारे टेलीग्राम चैनल से जरूर जुड़ें और at the rate Indian news experts के नाम से आप सर्च कर सकते हैं। कमेंट बॉक्स में डिस्क्रिप्शन में आपको हमारे टेलीग्राम का लिंक भी मिल जाएगा। तो आगे बढ़ने से पहले एक और रिक्वेस्ट है भाई, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लो, बाद में आप भूल जाते हो, लाइक अभी कर दो, ठीक है। टेलीग्राम से आप बाद में भी जुड़ सकते हो। तो अर्नोस वेले ग्राउंड में किंग्सटाउन में ये मुकाबला खेला जाने वाला है। पिच रिपोर्ट से शुरुआत करते हैं तो सिर्फ पाँच मुकाबले हुए हैं, एक सौ तीस का एवरेज स्कोर है, चार मैच डिफेंड हुए हैं और एक मैच सिर्फ चेस हुआ है, ठीक है। तीन बार एक सौ पचास से नीचे, दो बार एक सौ पचास से एक सौ सत्तर बन चुका है। यहाँ की जो विकेट है इक्वली बैटर्स और बॉलर्स दोनों को फेवर करती है। स्पिनरों के लिए एक्चुअली यहाँ पे ज़्यादा मदद है और एक सौ छह का टोटल यहाँ पे डिफेंड हुआ है। ये देखिए एक सौ छह का टोटल, दोनों पारियों में दस दस विकेट गिरे और इस तरीके से दस wicket pacers, आठ wicket spinners, pacers spinners दोनों ने विकेट चटकाया। यहाँ एक सौ पंद्रह बना, अफ्रीका सिर्फ एक रन से जीती, एक सौ पंद्रह डिफेंड हुआ, एक विकेट पेसर्स, बारह विकेट स्पिनर्स लिए यहाँ पे। यहाँ एक सौ उनसठ डिफेंड हुआ, छः विकेट पेसर्स, सात विकेट स्पिनर्स। यहाँ एक सौ पैंतीस डिफेंड हुआ, चार विकेट पेसर्स, ग्यारह विकेट स्पिनर्स। लगातार मैच डिफेंड हो रहे हैं और लगातार यहाँ पे जो है लो स्कोरिंग मैच हो रहे हैं। तो एक बार फिर से एक सौ तीस, एक सौ चालीस का टोटल हम एक्सपेक्ट करके इस मैच में चल सकते हैं। पेसर्स स्पिनर्स दोनों विकेट चटकाते हुए नजर आ सकते हैं और स्पिनरों के लिए एक्चुअली ज़्यादा मदद है। पाँच मैचों में छियालीस विकेट स्पिनर्स ने और सिर्फ पच्चीस विकेट पेसर्स ने लिए, तो इससे आप अंदाजा लगा सकते हो स्पिनर्स यहाँ पे कितना अच्छा करते हैं। हेड टू हेड इन दोनों टीमों के बीच एक ही मुकाबले हुए और वो मैच ऑस्ट्रेलिया जीती थी। ऑस्ट्रेलिया की बात की जाए तो Australia defending champion, defending champion तो इंग्लैंड है, फिफ्टी ओवर्स गेम की चैंपियन ऑस्ट्रेलिया अब यहाँ पे टी ट्वेंटी में भी चैंपियन बनने की तरह अग्रसर हो रही है और बल्लेबाजी बहुत ही भयानक हो रही है। डेविड वार्नर, ट्रेविस हेड बहुत अच्छे फॉर्म में नजर आ रहे हैं। मिडिल ऑर्डर पे नजर डाली जाए तो इनके पास मिच मार्श, मैक्सवेल इनके पास मौजूद है, Tim David, Stoinis, Matthew Wade, Pat Cummins भी बैटिंग करते थे, बट यहीं तक लेके चलिए मैथ्यू वेड तक डिस्ट्रक्टिव बैटर्स हैं जो कि सिंगल हैंडली मैच चला सकते हैं। और सिंगल हैंडली मैच कैसे जिताया जाता है, मैक्सवेल ने जो है पिछले साल, पिछले वर्ल्ड कप में दो हज़ार तेईस फिफ्टी ओवर्स गेम में दोहरा शतक लगाकर अकेले एक पैर पे मैच जिताकर बताया था कि ऑस्ट्रेलिया के पास जो भी खिलाड़ी मौजूद है अकेले मैच बदल सकते हैं, सामने चाहे कोई भी हो।
और फिलहाल में उस तरीके का प्रदर्शन इन्होंने किया भी है। David Warner back to back अच्छी इनिंग्स खेले हैं, पिछले मैच में फिफ्टी जड़ी, ट्रेविस हेड ने अच्छा किया, मिच मार्श का चलना बाकी है, मैक्सवेल भी पिछले मैच में अच्छे टच में नजर आए और जो है ऑस्ट्रेलिया की टीम बेहतरीन तरीके से जीत कर आ रही है। 140 पे पहले तो रोक दिया बांग्लादेश को और सिर्फ ग्यारह ओवर में सौ रन बना लिया था, डीएलएस मेथड से ये लोग जीत गए। गेंदबाजी देखिए कितनी अच्छी हुई, मिच स्टार्क ने अच्छी गेंदबाजी करी, एक विकेट निकाले और इनका आईपीएल में हाल देखा था ना क्या हाल था, अब वर्ल्ड कप वाली गेंदबाजी ये कर रहे हैं। हैजलवुड पच्चीस रन चार ओवर में सिर्फ पच्चीस रन, कमिंस ने तीन विकेट, जंपा ने दो विकेट, स्टोनिस और मैक्सवेल ने भी विकेट निकाले। तो सभी गेंदबाज बहुत ही कमाल की गेंदबाजी कर रहे हैं, चाहे वो स्पिनर हो पेसर्स हो, सब अच्छा कर रहे हैं इनका। और ऑस्ट्रेलिया की टीम एक और कप जीतने की तरफ बढ़ रही है। पाँच मैचों में बैक टू बैक पाँच मुकाबले जीती है, वहीं अफगानिस्तान बैक टू बैक दो मुकाबले हार चुकी है, पिछले पाँच मैचों में तीन जीती है। टॉप फैंटेसी पिक में ऑब्वियसली डेविड वार्नर हमारी पहली पसंद रहने वाले हैं, तिरपन बीस उनचालीस पचास, बहुत अच्छे फॉर्म में लगातार रन कर रहे हैं और इस मैच में भी डेविड वार्नर का बल्ला चल सकता है। ट्रेविस हेड भी रन कर सकते हैं, इकतीस अड़सठ चौंतीस लगातार ये भी रन कर रहे हैं, बहुत ही ज़बरदस्त फॉर्म में है और आईपीएल में तो देखा ही किस तरीके से ये बल्लेबाजी कर सकते हैं। साथ ही साथ मिच मार्श को आप जीएल वगैरह के लिए ट्राई कर सकते हो, एक थर्टी फाइव है पिछली पाँच पारियों में, हालांकि उतने अच्छे टच में ये नज़र नहीं आया, बट इस मैच में चल सकते हैं। बैटिंग बॉलिंग दोनों का ऑप्शन देते हैं। फोर्टी फाइव किया था अफगानिस्तान के खिलाफ लास्ट मीट में, एक ही मैच खेला एक्चुअली, तो जीएल वगैरह के लिए इनको ट्राई किया जा सकता है। उसके अलावा ग्लैन मैक्सवेल चौदह एक विकेट, ग्यारह दो विकेट, अट्ठाईस और चौवन किया था, एक ही मैच खेले अफगानिस्तान के खिलाफ, उसमें चौवन किया है और वर्ल्ड कप दो हज़ार तेईस में दोहरा शतक भी जड़ा था, तो उसका भी इम्पैक्ट देखने को मिलेगा। तो ये हमारी टीम में है। उसके अलावा जो है स्टोनिस बहुत अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं, दो विकेट दो विकेट एक विकेट, सड़सठ तीन विकेट, यहाँ तीस एक विकेट, उनसठ रन, बैटिंग बॉलिंग दोनों से ही बहुत बेहतरीन फॉर्म में, कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए बेहतरीन विकल्प हो सकते हैं। उसके अलावा टीम डेविड को हम स्किप करें, बहुत नीचे बल्लेबाजी के लिए आ रहे हैं। मैथ्यू वेड भी बहुत नीचे आते हैं तो इनको भी स्किप किया जा रहा है। पैट कॉमिंस तीन विकेट लिए थे आखिरी मैच में, यहाँ एक, यहाँ दो, यहाँ चौबीस एक विकेट एक विकेट। बैटिंग का मौका तो नहीं आएगा क्योंकि ऊपर के बल्लेबाज बहुत अच्छे फॉर्म में, गेंदबाजी से आपको विकेट लेकर दे सकते हैं। मिस्टर स्टार्क भी बहुत अच्छे फॉर्म में, दो मैचों से हालांकि विकेटलेस गए, लेकिन गेंदबाजी हर मैच में अच्छी करी है। यहाँ एक विकेट, दो विकेट, दो विकेट, बॉलिंग फ्रेंडली विकेट है, अच्छा कर सकते हैं। एडम जंपा दो विकेट, एक विकेट, चार विकेट, दो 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 यहाँ अफगानिस्तान के खिलाफ, तो बहुत ही कमाल की गेंदबाजी कर रहे हैं, विकेट्स लगातार ले रहे हैं और ये तो टर्निंग ट्रैक है ही, तो यहाँ पे अब बहुत अच्छा ही करेंगे। हैज़लवुड भी अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं, चाहो तो ले सकते हो। अफगानिस्तान के खिलाफ एक दो विकेट है और फॉर्म देखा जाए तो फॉर्म भी अच्छा है, दो दो विकेट, एक एक विकेट कई बार लिया है। अफगानिस्तान की बात की जाए तो अफगानिस्तान बैक टू बैक मुकाबले जीत गई, जीत रही थी, लेकिन जैसे ही दो बड़ी टीमें इनके सामने आई, एक तो क्वालिफायर मैच में अफ्रीका आई थी तो उनसे हार गए और ऑस्ट्रेलिया सामने आई तो ऑस्ट्रेलिया से हार गए, सॉरी इंडिया सामने आई तो इंडिया से ये लोग हारे। तो बड़ी टीमों के सामने दो बैक टू बैक मुकाबले ये लोग हार चुके हैं और टीम बहुत अच्छी है इनकी, बॉलिंग यूनिट इनकी बहुत ही अच्छी है, बट जो है ये टीम बैटिंग में काफ़ी ज़्यादा कोलैप्स हो रही है। पिछले मैच में तो इंडिया ने वन एटी प्लस बनाया था और ये एक सौ चालीस के आसपास सिमट गए थे। और ये देखिए बैक टू बैक फ्लॉप आ रही है टॉप ऑर्डर के द्वारा, मिडिल ऑर्डर ने थोड़ा डबल डिजिट स्कोर क्रॉस किया लेकिन फिर भी ये लोग बहुत ही कम स्कोर पे सिमट गए थे, ये स्कोर कार्ड गलत ऐड हो गया। गेंदबाजी बहुत अच्छी हो रही है, फैजल हक फारूकी बहुत अच्छा कर रहे हैं, नबी इनके पास है, नवीन उल हक लगातार विकेट्स ले रहे हैं, पिछले मैच में महंगे साबित हुए थे। राशिद ने तीन विकेट निकाले, नूर अहमद अच्छा कर रहे हैं, अजमतुल्ला अच्छा कर रहे हैं, तो गेंदबाजी में काफ़ी दमखम है, लेकिन बल्लेबाजी में दमखम नहीं है। ऑन पेपर देखा जाए तो इनके पास गुरबाज हैं, जजई बहुत ही डिस्ट्रक्टिव बैटर, इब्राहिम जदरान बहुत अच्छे खिलाड़ी, गुलाबदीन अजमतुल्ला नजमुल्ला ये भी बहुत अच्छा करते हैं, और नीचे नाबी राशिद भी बल्लेबाजी कर सकते हैं। तो ऑन पेपर बल्लेबाजी बहुत अच्छी है और टी फिफ्टी ओवर वर्ल्ड कप में इन्होंने ऑस्ट्रेलिया को ऑलमोस्ट परास्त कर दिया था, 300 प्लस उस मैच में इन्होंने खड़ा किया था। तो हो सकता है कि उस मैच का बदला लेने के लिए ये लोग जो है इस मैच में अच्छा करें। गुरबाज अकेले मैच बदलने की क्षमता रखते हैं, गुलाबदीन नैब, इब्राहिम जदरान, जजई भी बहुत ही डिस्ट्रक्टिव बैटर है, तो कुछ भी हो सकता है, ये क्रिकेट है। टॉप फैंटेसी पिक में गुरबाज को हमने ले लिया। देखो ये उतने अच्छे फॉर्म में नज़र नहीं आएंगे आपको, तीन block back to back flop पारी है, लेकिन यहाँ अस्सी छिहत्तर आपको जरूर देखने को मिलेगा। ऊपर से जो ऑस्ट्रेलिया का विकेट कीपर है मैथ्यू वेड बहुत नीचे आता है, ये ओपनिंग आते हैं तो कुछ तो रन करेंगे, उनकी तो बैटिंग आएगी या नहीं आएगी इसके भी जो है कोई चांसेस नहीं है। ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ तीस किया था, एक ही मैच खेले हैं, इस मैच में चल सकते हैं। जैसे ही बाईस चौंसठ पैंतीस ये देख यहाँ पर देखेंगे तो फॉर्म आपको अच्छा नज़र आएगा और ले सकते हैं आप चाहें तो इनको अपनी टीम में। हमने लिया इब्राहिम जदरान को, यहाँ अड़तीस चौवालीस सत्तर का स्कोर देखने को मिल रहा है, कमाल के बल्लेबाज हैं ये। गुलाबदीन नैब बहुत ही अच्छे ऑलराउंडर हैं, यहाँ सत्रह दो विकेट उनचास रन, तो आप चाहो तो इब्राहिम जदरान की जगह गुलाबदीन नैब को ले सकते हो। ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ जो है यहाँ पे उनचालीस किया था। अजमतुल्ला ओमरज़ई हमारी टीम में छब्बीस तेईस एक विकेट तेरह बाईस, हालांकि फॉर्म उतना अच्छा नहीं है लेकिन बैटिंग बॉलिंग दोनों से आपको पॉइंट्स करके दे सकते हैं। उसके अलावा मोहम्मद नबी को भी ट्राई कर सकते हो, लेकिन फॉर्म देखा जाए तो बैक टू बैक विकेटलेस पारियां गई है, ये दो विकेट छोड़ दिया जाए तो रन भी नहीं कर रहे हैं। नजबतुल्ला जदरान भी बहुत बेकार फॉर्म में है, इसलिए हमने लिया राशिद खान को, जो कि लगातार विकेट चटका रहे हैं, तीन तीन विकेट चार चार विकेट, और यहाँ देखिए दो मैचों में विकेटलेस भी गए हैं। साथ ही साथ ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ एक मैच खेले, उसमें अड़तालीस रन बनाया था राशिद खान ने और एक विकेट लिया था, तो कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए भी देखा जा सकता है। नूर अहमद विकेट तो नहीं ले रहे हैं लेकिन अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं लगातार, और नवीनुल हक भी विकेट निकाल रहे हैं, एक एक विकेट दो दो विकेट हर मैच में। ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ आखिरी मीट में तीन विकेट लिया था। फैजल हक फारूकी के लिए अलग वर्ल्ड कप जा रहा है, पाँच चार तीन तीन इस तरीके की गेंदबाजी कर रहे हैं। ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ भी जब ये खेले थे तीन विकेट लिए थे, तो इनको भी हमने अपनी टीम में सेलेक्ट कर लिया है। सेफ टीम देख लेते हैं तो यहाँ पे है Gurbaz, David Warner, Travis Head, Ibrahim Zadran की जगह गुलाबदीन नैब भी आपकी टीम में हो सकते हैं। उसके अलावा Glenn Maxwell, captain Stoinis, Omarzai, Pat Cummins, यहाँ पे Adam Zampa, vice captain Rashid Khan और फैजल हक फारूकी यहाँ पे नजर आ रहे हैं। रिस्क की टीम देखा जाए तो गुरबाज हैं यहाँ पे, vice captain David Warner, captain Travis Head, Mitch Marsh भी आ जाते हैं, मैक्सवेल स्टोनिस भी हैं, पैट कमिंस यहाँ पे पैट कमिंस, स्टार्क और जंपा है, राशिद खान और फैजल हक फारूकी हमारी टीम में है। बाकी फाइनल अपडेट टीम जो भी होगी आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर देखने को मिलेगी और इस मैच का फाइनल विनर भी टेलीग्राम पर आएगा। ये सुबह वाला मैच है, शाम वाला मैच भी टेलीग्राम पर आएगा, तो इसलिए टेलीग्राम से जरूर जुड़ें। At the rate Indian news experts के नाम से आप सर्च कर सकते हैं, कमेंट बॉक्स में डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। और एक और रिक्वेस्ट है, इस वीडियो को अभी लाइक कर दो, बाद में आप भूल जाते हो, बाद में क्या वीडियो खत्म ही होने वाली है। तो विनर की बात की जाए तो इस मुकाबले में 40% अफगानिस्तान के, 60% ऑस्ट्रेलिया के जीतने के चांसेस रहेंगे। अफगानिस्तान भी फाइट बैक कर सकती है, बट ऑस्ट्रेलिया मैच निकाल ले जाएगी और मुझे लग रहा है ऑस्ट्रेलिया मैच जीत जाएगी। जी हाँ, अकॉर्डिंग टू मी ऑस्ट्रेलिया में भी the winner of this game. बाकी आपको क्या लगता है कौन सी टीम जीत सकती है, आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। धन्यवाद।